हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग अपने एच टी एम एल फॉर्म को क्रिएट करने वाले हैं और अपने डाटाबेस में कार्स को ऐड करेंगे, डिलीट करेंगे और उनकी लिस्ट को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो काफ़ी लंबी होने वाली है क्योंकि हम इसमें ऐड का व्यू बनाएंगे, डिलीट का बनाएंगे और लिस्ट का बनाएंगे और यहाँ पर हम डाटाबेस भी क्रिएट करेंगे और यूज़र से इनपुट लेके अपने डाटाबेस में वैल्यू फैच करेंगे और उसमें डालेंगे वैल्यू को। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर जो मैं मेथड बता रहा हूँ इसमें मैं एच टी एम एल फॉर्म्स का यूज़ कर रहा हूँ, ना कि Django फॉर्म्स का। और आपको ये पता होना चाहिए कि Django फॉर्म्स ज़्यादा क्लीन है और ज़्यादा अच्छा दिखता है और ज़्यादा ईजी है एच टी एम एल फॉर्म के उससे। तो हम यहाँ पर जो मैं मेथड बता रहा हूँ ये परफेक्ट नहीं है, लेकिन जब हम Django फॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे तब मैं इसी चीज़ को दोबारा करके दिखाऊंगा, आपको पता चलेगा कि कौन ज़्यादा बेटर है। ठीक है, और जो कौन ज़्यादा क्लीन है। तो Django फॉर्म्स हमें ज़्यादा पावर देता है, तो हम उनका यूज़ बाद में सीखेंगे जब हम Django फॉर्म्स के बारे में पढ़ लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले तो मुझे अपने डाटाबेस क्रिएट करना है, तो यहाँ पर आ जाऊँगा models डॉट पी वाई में, अपने डाटाबेस को यहाँ पर क्रिएट करूँगा। ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे क्लास और यहाँ पर मैं इसको नेम देता हूँ कार और यहाँ पर देंगे models डॉट मॉडल। और इसके अंदर सबसे पहले तो मुझे ब्रांड का नेम बताना है और ईयर बताना है। ठीक है, और आप अगर दो तीन आइटम और ऐड करना चाहते हैं, दो तीन इन्फॉर्मेशन और ऐड करना चाहते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर मैं प्राइमरी की नहीं दे रहा हूँ क्योंकि प्राइमरी की पहले से ही क्रिएट हो जाती है वन टू थ्री फोर करके। तो यहाँ पर दूंगा ब्रांड का नेम और ब्रांड में मैं लिखूंगा models dot character field use कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर आप कैरेक्टर फील्ड डालेंगे। और इसकी मैक्सिमम लेंथ दे दूंगा मैं एक max underscore length, maximum length होगी थर्टी। ठीक है, उसके बाद क्या है, क्या करूँगा, ईयर दे दूंगा। तो यहाँ पर लिखूंगा ईयर इज इक्वल टू, यहाँ लिखूंगा models डॉट और यहाँ पर इंटीजर फील्ड लेना पड़ेगा मेरे को, तो यहाँ पर लूँगा इंटीजर फील्ड। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, किस तरह से डाटा शो करना है, तो यहाँ पर डेफ एस टी आर, यहाँ पर लूँगा सेल्फ और इसके अंदर मैं सिंपल क्या कर दूंगा, रिटर्न कर दूंगा f colon car is self dot brand का नेम। सबसे पहले ब्रांड का नेम आएगा, उसके बाद ईयर आ जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे सेल्फ डॉट ईयर। तो इस तरह का हमारा डाटा जब हम प्रिंट करेंगे तो इस तरह से शो होगा। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने टर्मिनल में मेक माइग्रेशन और फिर माइग्रेट कमांड को चलाना पड़ेगा। टर्मिनल में आ जाऊँगा, यहाँ पर सबसे पहले सी डी माई साइट पर आ जाता हूँ। ठीक है, और यहाँ सॉरी यहाँ पर माई कार साइट है, C D my underscore car underscore site. ठीक हो गया। और यहाँ पर सबसे पहले डालूंगा Python manage dot P Y make migration और यहाँ पर कार्स। ठीक हो गया।
माइग्रेशन क्रिएट हो जाएगा हमारा हमारा माइग्रेशन क्रिएट हो चुका है और देख सकते हैं माइग्रेशन के अंदर जीरो जीरो वन में यहाँ पर देखिए तो initial value true, dependencies field आ गए हैं आपके, नेम इसका कार है, आईडी इसमें पहले से ही दी गई है जो कि बिग ऑटो फील्ड है, ठीक है, ऑटोमेटिक बढ़ता रहेगा। और यहाँ पर प्राइमरी की ट्रू है यहाँ पर, और ब्रांड का नेम और ईयर का नेम मैंने यहाँ पर दे रखा है, ठीक हो गया। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको माइग्रेट कर लूँगा। तो यहाँ पर लिखूँगा Python manage dot P Y, यहाँ लिखेंगे माइग्रेट। अब यहाँ पर माइग्रेशन सारे अप्लाई हो जाएंगे एडमिन के, ऑथेंटिकेशन के, और यहाँ पर कार का भी और सेशन का भी यहाँ पर अप्लाई हो चुके हैं माइग्रेशंस। अब हमें क्या करना है, अब हमें जो views है हमारे वहाँ पर जाके चेंजेस करने। सबसे पहले views में आ जाएंगे और यहाँ पर सबसे पहले लिस्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, क्या क्या लिस्ट शो होनी चाहिए वो देखेंगे, फिर हम ऐड, ऐड करेंगे और फिर डिलीट करेंगे, ठीक है। तो लिस्ट शो करने के लिए सबसे पहले और कार्स, ये मैंने एक वेरिएबल लिया जहाँ पर मैं models डॉट कार में से वैल्यू ले लूँगा, models डॉट कार्स, और यहाँ पर सी कैपिटल आएगा और हमें models को इंपोर्ट करना पड़ेगा, तभी ये एरर दिखा रहा है यहाँ पर। तो फ्रॉम डॉट इंपोर्ट करेंगे हम models को, ठीक है। मॉडल डॉट कार में से जो ऑब्जेक्ट्स होंगे वो के सारे के सारे चाहिए, तो ऑल ले लूँगा यहाँ पर, ठीक है। ये पहले ही बता चुका हूँ मैं ये कोड। फिर हम लोग क्या करेंगे, कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि हमारा जो पास होता है डाटा वो डिक्शनरी के फॉर्म में होता है, तो यहाँ पर डिक्शनरी में चेंज करना पड़ेगा इसको। तो यहाँ पर all car same same name दे रहा हूँ मैं, ठीक है, ताकि कन्फ्यूजन जनरेट ना हो। और यहाँ पर ऑल अंडरस्कोर कार्स ईजिली समझ में आ जाए कोड। और फिर हम कॉन्टेक्स्ट में इसको पास कर देंगे, context is equal to equal to context. काफ़ी ईजी कोड है। सेव करते हुए जाएंगे अपनी फाइल्स को, जो भी चेंजेस करें सीधे सेव करें, बाद वरना बाद में एरर आता है। देखिए ये हमने लिस्ट क्रिएट कर दी है। अब मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ऐड फॉर्म को करूँगा ताकि ऐड कर सकें हम डाटा। तो यहाँ पर add dot H T M L में आ गया मैं, यहाँ पर कुछ चेंजेस करने वाला हूँ मैं, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐड करना है आइटम्स को। इस ऐड में से यहाँ से इसको डिलीट कर देता हूँ और इस ब्लॉक कंटेंट के अंदर अपने जो भी हमारा ऐड का फॉर्म आएगा, ठीक है, उसको क्रिएट करूँगा मैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर लिखूंगा डिव और यहाँ पर H T M L C S S का कोड लिखने वाला हूँ। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, हम एक अलग से कोर्स लेके आएंगे अभी लेटेस्ट नया H T M L और सी एस एस के ऊपर, उसमें हम जावा स्क्रिप्ट भी आपको बताएंगे, तो वहाँ पर आप सीख सकते हैं। और अगर आपको अभी सीखना है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में एच टी एम एल और सी एस एस और जावा स्क्रिप्ट के पहले से ही प्लेलिस्ट में बने हुए हैं, ठीक है, वीडियोस वहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तभी मैं डिफाइन करते हुए चलूँगा क्या क्या हो रहा है। हमने एक डिव क्लास बनाई, ठीक है, डिव, यहाँ पर इसकी क्लास बनाएंगे कंटेनर नेम से, यहाँ पर लिखेंगे class is equal to container, और यहाँ पर इसके अंदर मैं दे देता हूँ एक हेडर जो कि अभी हम ऐड का बना रहे थे, this add dot H T M L, और यहाँ पर एक एच टू हेडर दे देता हूँ, ठीक है। क्या add a new car to the database, ठीक है, ये मैंने एच टू हेडर बनाया। अब यहाँ पर एक फॉर्म बना लेता हूँ, तो यहाँ पर लिखूंगा फॉर्म, और यहाँ पर मेथड, मेथड क्या करेगा, ये पोस्ट करेगा मेथड, और उसके अंदर हम लोग एक डिव बनाएंगे और यहाँ पर एक लेबल बनाएंगे सबसे पहले। तो यहाँ लिखता हूँ लेबल, यहाँ फॉर इज इक्वल टू इसको नेम दे देते हैं ब्रांड, ब्रांड नेम का, और यहाँ पर हम लोग क्या प्रिंट करवाना चाहते हैं, ब्रांड प्रिंट कराना चाहता हूँ मैं, जो भी आप ब्रांड डालें, ठीक हो गया। और एक इनपुट ले लेते हैं क्योंकि इनपुट डालना पड़ेगा आपको, तो input type is equal to text type का होना चाहिए, यहाँ पर टेक्स्ट, और आईडी इसकी दे देता हूँ मैं ब्रांड, और नेम दे दूँगा इसका ब्रांड, ठीक है। यहाँ पर हमने क्रिएट कर लिया। अब डिव के बाद एक और डिव क्रिएट कर लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें ईयर भी बताना है। इसी को यहाँ से कॉपी कर लूँगा और इसके अंदर इसको मैं कर देता हूँ पेस्ट, ठीक हो गया। और थोड़ा चेंज कर लेते हैं, सबसे पहले तो ब्रांड की जगह कर लेते हैं ईयर, और यहाँ फॉर की जगह कर लेंगे ईयर, ब्रांड की जगह यहाँ पर टाइप तो टेक्स्ट ही रहेगा, यहाँ पर ईयर करना पड़ेगा, तो यहाँ पर करेंगे ईयर और यहाँ पर भी ईयर, ठीक है। नेम इसको दे देंगे, सेव कर लेंगे इसको। सबमिट बटन भी क्रिएट कर लेते हैं हम। इनपुट यहाँ लेंगे क्लास ले लेंगे इसकी B T N, B T N primary, B T N, B T N primary, और इसका टाइप जो होगा वो होगा सबमिट टाइप का। क्लोज, इसको कर लेते हैं यहाँ पर सेव। तो यहाँ पर हमारे बन के आ जाएगा। और अगर हम देखें इसको, अपने सर्वर को रन करता हूँ तो यहाँ लिखूंगा python manage dot P Y run server. अगर list dot H T M L में जाऊँ तो list dot H T M L list add delete, और अगर ऐड में जाऊँ तो ऐड में मुझे इस तरह से दिख रहा है ब्रांड ईयर सबमिट क्वेरी। यहाँ पर मैं नेम डालता हूँ होंडा, ठीक है, और यहाँ ईयर डालता हूँ 1922, और यहाँ सबमिट क्वेरी करता हूँ तो यहाँ पर मुझे एक एरर दिखाई दे रहा है, ये लिखा है C S R F verification failed. यहाँ पर देखिए जो एरर आता है ये इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पर हमने C R F token generate नहीं किया है, और ये किस लिए होता है ताकि हैकर इसे हैक ना कर सकें, इसलिए यहाँ पर सी आर एफ टोकन दिया जाता है अंदर से। तो इसका फुल फॉर्म क्या होती है, कस्टमर साइड रिक्वेस्ट फॉर्जरी, ठीक है। तो इसके लिए यूज़ किया जाता है, तो हम सी आर एफ टोकन देंगे अपने फॉर्म के साथ और इसे सबमिट करेंगे और थोड़ा सा इसको स्टाइल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देखते हैं, जो हमारी डिव क्लास है इसको थोड़ा सा स्टाइल करते हैं। यहाँ पर देखते हैं क्लास, और इसी के अंदर मैं यहाँ सी आर एफ टोकन भी दे देता हूँ। तो यहाँ पर कर ले इसे, यहाँ लगाएंगे परसेंटेज का साइन, और ठीक है परसेंटेज का साइन दोबारा लगाएंगे, और यहाँ लिखूंगा सी एस आर एफ, ठीक है। इसके बारे में और डिटेल में बात करेंगे फ्यूचर वाली वीडियो में, ठीक है। अभी समझाना सही नहीं होगा क्योंकि वैसे ही ये वीडियो बहुत लंबी हो रही है। सी आर एफ टोकन, ठीक है, हो गया। और यहाँ डिव क्लास दे देता हूँ मैं फ्रॉम ग्रुप, फ्रॉम ग्रुप वाली क्लास दे देता हूँ, और यहाँ पर भी इसी तरह से क्लास दे देता हूँ फ्रॉम ग्रुप की, ताकि हमारा थोड़ा सा स्टाइल अच्छा हो जाए, फ्रॉम डैश ग्रुप। तो यहाँ पर देखिए हमारा आउटपुट जनरेट हो रखा है इस तरीके से। और यहाँ पर अगर मैं अब ऐड करूँगा जैसे होंडा ऐड किया मैंने, ठीक है, और ईयर किया वन नाइनटीन नाइनटीन टू, ये ऐड किया, सबमिट क्वेरी करूँगा तो अब हमारा एरर जनरेट होकर नहीं आ रहा है, दोबारा इसी पेज में आ जा रहा है। तो जो एरर जनरेट हो रहा था सी आर एफ टोकन की वजह से हो रहा था। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले दोबारा से अपने views में आ जाएंगे और यहाँ पर जब हम ऐड कर रहे हैं तो दो कंडीशन क्रिएट होकर आ रही हैं, या तो यूज़र उसे ऐड कर देगा, डाटा डालेगा और ऐड कर देगा, या तो बिना उसके ऐड कर देगा। तो हमें चेक कराना पड़ेगा कि वो ऐड कर रहा है नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये है कि वो पास हो रहा है डाटा नहीं हो रहा है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले मैं एक कमांड लिखता हूँ प्रिंट, यहाँ लिखता हूँ रिक्वेस्ट, ठीक है, डॉट, यहाँ लिखूँगा पोस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर से हमारा डाटा पास होगा तो ये हमें अपने टर्मिनल पे आउटपुट में दिखेगा जो कि यूज़र डालेगा, ठीक है। फिर से ऐड में आ गया मैं और यहाँ पर लिखता हूँ मैं होंडा लिखा मैंने, ठीक है, और यहाँ पर मैंने लिखा 225, ठीक है, ये कुछ मैंने पास कर दिया। और यहाँ पर देखिए कुछ एक्शन तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ टर्मिनल पे अगर आप देखें तो यहाँ पर एक डिक्शनरी पास हुई है जिसमें 1225 और हमारा जो ईयर है और जो ब्रांड है वो पास हुआ है। तो यहाँ पर से मैं वैल्यू उठा सकता हूँ मतलब, ठीक है। तो मैं यहाँ पर से वैल्यू उठा लूँगा, फिर इसको यूज़ कर लूँगा। तो यहाँ पर आ जाऊँगा, इसमें इसको यहाँ से कर दूंगा डिलीट। सबसे पहले इफ़ की कंडीशन लगाऊंगा कि इफ़ अगर रिक्वेस्ट में पोस्ट पास हो रही है तो, ठीक है, मतलब डाटा पास हो रहा है तो, तो उसके लिए क्या लिखूँगा, यहाँ पर लिखूंगा रिक्वेस्ट डॉट और यहाँ पर लिखूंगा पोस्ट, ठीक हो गया। और यहाँ पर अगर ये ऐसा होता है तो मैं कहूँगा सबसे पहले brand, brand is equal to क्या हो जाए, जो रिक्वेस्ट मिल रही है पोस्ट से, पोस्ट कैपिटल में होगा, P O S T post, brand में से वो ब्रांड में आ जाए, और जो ईयर में से मिल रही है वो ईयर में आ जाए। तो यहाँ पर लिखूंगा ईयर इज इक्वल टू, यहाँ पर लिखूंगा रिक्वेस्ट डॉट, यहाँ पर लिखूंगा पोस्ट, यहाँ सॉरी ईयर, ये लिखेंगे यहाँ पर। और हम यहाँ पर अपने मॉडल को भी क्रिएट कर लेते हैं, क्योंकि models हमने इंपोर्ट तो करे हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे models dot car dot objects dot create, और क्रिएट क्या करना है, पास अगर ब्रांड की वैल्यू में ब्रांड डाल देना है और ईयर की वैल्यू में ईयर, ठीक है, year is equal to year. और यहाँ पर जो ये जो ब्रांड और ईयर है ये डाटाबेस के ब्रांड और ईयर है, और ये जो ब्रांड और ईयर है सेकंड वाले, ये ये ब्रांड और ईयर है, ठीक है। और अब, अब हमें क्या करना है कि अगर यूज़र वैल्यू नहीं देता है, एल्स की कंडीशन भी तो चलानी है, एल्स की कंडीशन में तो उसी पेज पे दोबारा आ जाए, ठीक है। तो हम किसका यूज़ कर सकते हैं, रिवर्स और रीडायरेक्ट का यूज़ कर सकते हैं। और हम लोग ये कर सकते हैं कि सबमिट के बाद अगर हम चाहते हैं कि सबमिट होने के बाद सीधे लिस्ट में आ जाए तो वो भी हम कर सकते हैं। तो उसके लिए रीडायरेक्ट और रिवर्स का यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ रीडायरेक्ट का यूज़ करूँगा, तो रीडायरेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर से रिवर्स को भी इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे from, from Django dot U R Ls import करना है मेरे को रिवर्स, ठीक है। और इसके साथ साथ इसको रिटर्न भी करा लेते हैं इफ़ के साथ। तो यहाँ लिखूंगा रिटर्न, रीडायरेक्ट कर रहा हूँ इसको मैं, और किस जगह रीडायरेक्ट कर रहा हूँ, रिवर्स का यूज़ करते हुए जो कार है हमारी, ठीक है, कार्स क्या है, ऐप का नेम है। उसके बाद हम यहाँ पर लिस्ट देंगे, सेव करेंगे इसे, ठीक है। ये कोड आपको समझ में आ रहा होगा जिस तरह से हमने यहाँ पर किया था।
ठीक है, यहाँ पर देखिए car list, car add, car delete, उसी तरह से वहाँ पर भी यूज़ कर रहे हैं अपने views में। ठीक है, कार ऐड, कार लिस्ट, इस तरीके से इसको रिवर्स कर दिया मैंने। फिर मैं एल्स की कंडीशन लिखूंगा तो यहाँ लिखता हूँ एल्स, और एल्स में हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न की कंडीशन लिख देंगे एल्स के अंदर। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा चेंज करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले तो इसको इंटीजर में चेंज कर लेंगे क्योंकि ईयर हमारा इंटीजर में होगा। ठीक हो गया, इसको यहाँ पर से कर लेंगे सेव और हम ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर मैं थोड़ा इनपुट सुधारता हूँ अपना। तो यहाँ पर input class is equal to यहाँ पर फॉर्म कंट्रोल, फॉर्म कंट्रोल थोड़ा लुक सुधारने के लिए मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पर भी मैं इनपुट टाइप क्या कर दूंगा, क्लास दे दूंगा इसको form control, form score control, और अपने बटन को वैल्यू दे दूंगा क्योंकि यहाँ सबमिट क्वेरी लिखा हुआ आ रहा है जो अच्छा नहीं लग रहा है, तो मैं सबमिट कर देता हूँ इसको, सबमिट, सेव कर लूँगा इसको। ठीक है, अब हम जो हमारी लिस्ट एच टी एम एल है इसकी वैल्यू को उठा लेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने व्यू में चेंज तो कर दिया था। ठीक है, यहाँ पर से हम कॉन्टैक्ट में भेज रहे हैं सारी कार की लिस्ट, लेकिन अभी तक हमने क्या किया है उसको शो नहीं करवाया है। तो यहाँ पर list dot H T M L में आ जाएंगे, उसको शो भी करा लेंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले एक डिफ का ब्लॉक बनाता हूँ। तो यहाँ लिखता हूँ डिव, ठीक है, और इस डिफ के अंदर ही हम इसको यहाँ से कट करके यहाँ पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पर इसको क्लास बना देंगे कंटेनर नेम से, क्लास इज इक्वल टू, और इसमें हम लोग क्या करते हैं अनऑर्डर लिस्ट, और इस लिस्ट में क्या करूँगा फॉर का लूप लगा दूंगा क्योंकि मुझे सारी कार्स चाहिए। तो यहाँ पर परसेंटेज साइन यहाँ लिखूंगा for car in all underscore cars. ठीक है, क्योंकि वहाँ पर हमारे नाम क्या था और कार्स था। अगर व्यू डॉट पी वाई में आऊँ मैं तो यहाँ पर देखिए ये यहाँ पर इसका नेम क्या है, ऑल कार्स है, तो ऑल कार्स, और इसको एंड भी करना पड़ेगा मुझे, तो यहाँ पर लिखूंगा एंड, एंड फॉर, और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ, लिस्ट, और ये लिस्ट होगी इसमें सिंपल हमारे कार की वैल्यू आ जाएगी, तो यहाँ पर लिखेंगे कार। ठीक है, सेव करा मैंने इसको। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर डिलीट का भी बना लेता हूँ और साथ ही साथ इसके व्यू को भी जनरेट कर लेते हैं। तो व्यू के लिए सबसे पहले आ जाएंगे डिलीट पे, डिलीट का पहले क्रिएट कर लेते हैं कि किस तरह से लेआउट बनाएंगे। तो यहाँ पर से इसको कट कर लेता हूँ मैं क्योंकि इसको अभी लिखना पड़ेगा मुझे डिव के अंदर। तो यहाँ लिखूंगा डिव, डिव, इसके अंदर इसको पेस्ट कर दिया और इसमें दे दी मैंने क्लास कंटेनर नेम से कंटेनर, और यहाँ एक और हेडर दे देता हूँ मैं, और हेडर ऐसे देता हूँ कि मतलब पीके से डिलीट करते हैं क्योंकि प्राइमरी की जो है उससे करेंगे enter PK to delete cars. ठीक है, और यहाँ पर एक फॉर्म क्रिएट कर लेता हूँ, तो यहाँ लिखूंगा फॉर्म, और फॉर्म में सबसे पहले एक्शन और फिर मेथड। मेथड क्या करेगा, पोस्ट करेगा, तो यहाँ पर पोस्ट, और यहाँ पर हमें सी आर एफ टोकन देना पड़ेगा, तो यहाँ पर S R F underscore token, ठीक है। ये मैंने आपको बताया किस लिए दिया जाता है कि हैकिंग की प्रोसेस ना हो पाए। और फिर मैं यहाँ पर डिव क्रिएट करूँगा एक, और जो डिव है इसको क्लास दे देते हैं, यहाँ इसको class is equal to form group, और यहाँ पर लेबल देंगे। लेबल दिया मैंने इसको फॉर इसको पी के, जो अभी तो बताया वही कर रहे हैं। और यहाँ लिखते हैं पी के नंबर, पी के नंबर डालेंगे। और फिर हम लोग इनपुट ले लेते हैं, यहाँ पर लिखेंगे इनपुट, यहाँ क्लास देता हूँ इसको फॉर्म कंट्रोल, कंट्रोल ताकि लुक अच्छा है। और फिर इसका टाइप बताएंगे, टाइप है इसका टेक्स्ट, और आईडी है इसकी पी के, और नेम भी इसका पी के ही रखते हैं, नेम इज इक्वल टू, इसको क्लोज कर लेंगे। अब एक सबमिट बटन भी बनाना पड़ेगा, तो सबमिट बटन के लिए यहाँ पर लिखेंगे input class is equal to B T N B T N primary, और टाइप क्या है इसका सबमिट, और वैल्यू क्या होगी इसकी सबमिट। काफ़ी सिंपल सा बनाया है हमने भी। तो यहाँ पर अब देखिए सबसे पहले views में आ जाएंगे, हम पीके से वैल्यू ले रहे हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, पीके वैल्यू के हिसाब से रिलेट करेंगे कि अगर वो पोस्ट करता है, अगर पीके वैल्यू डालता है तभी होना चाहिए। तो फिर से वही इफ का क्लॉज लगाया मैंने, यहाँ रिक्वेस्ट डॉट लिखूंगा पोस्ट, अगर इसकी कोई वैल्यू होती है तो ठीक है। अगर ये ट्रू होती है तो हम लोग क्या करेंगे, P K is equal to जो रिक्वेस्ट में पी के डाला होगा वो रिक्वेस्ट से ले लेंगे और उसे डिलीट मार देंगे। यहाँ लिखेंगे पी के, अगर वो पी के एग्जिस्ट करता होगा तभी डिलीट होगा। तो हम उसको ट्राई और एक्सेप्ट ब्लॉक में डाल लें कि ट्राई अगर ऐसा होता है तो यहाँ पर models जो कार है उसके जो ऑब्जेक्ट्स में से गेट कर लेना, क्योंकि गेट क्या करेगा, एक वैल्यू को फैच करता है। Get P K is equal to P K होना चाहिए और उसे हम लोग क्या कर देंगे, डॉट डिलीट कर देंगे। और सिंपल फिर डिलीट करने के बाद क्या होना चाहिए, रिटर्न होना चाहिए, रिडायरेक्ट हो जाना चाहिए, रिवर्स कर देंगे। और यहाँ पर किस में रिवर्स करेंगे, कार लिस्ट में, कार कोलन लिस्ट, ठीक हो गया। और अगर ऐसा नहीं होता है तो हम यहाँ देंगे एक्सेप्ट ब्लॉक, और एक्सेप्ट ब्लॉक में क्या करेंगे, print P K is not found लिख देते हैं, P K is not found.
और इसको सिंपल रिटर्न कर देंगे उसी पेज पे, रिडायरेक्ट करके रिवर्स कर देंगे कार लिस्ट में ही, कार्स लिस्ट। और इफ़ का क्लॉज तो चला दिया, एल्स का भी चला लेते हैं, और एल्स के अंदर ये जो रिटर्न कर रहे हैं यहाँ पर से वही चीज़ रिटर्न कर देंगे। और इंडेंटेशन थोड़ा गलत हो गया, सही कर लेते हैं इसको, ये सेव करेंगे इसको। आ जाते हैं अपने ब्राउज़र पे, सबसे पहले आ जाएंगे ऐड पे। सबसे पहले तो हम लिस्ट देखते हैं। लिस्ट में देखिए अभी तक हमारे इतने सारे ऐड कर दिए हैं, बार बार मैं ऐड करते हुए चले गया, तो यहाँ पर ये लिस्ट बार बार ऐड हो गई। और आप देख सकते हैं कि मैंने टी वी एस में सेम सेम डाटा भी डाला है। ये इसलिए डाला है क्योंकि प्राइमरी की हमारी दूसरी है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए जो पहले डाला है उसकी प्राइमरी की वन ही रहेगी और डिलीट होने के बाद भी वन ही रहेगी। तो यहाँ पर मैं ऐड पे आऊँ, आपको दिखाता हूँ करके, होंडा के ही डालते हैं, होंडा वन फिफ्टी डाला मैंने और यहाँ पर डाल दिया ईयर डाल दिया टू थाउजेंड, ठीक है। सबमिट करा मैंने इसको, तो यहाँ पर देखिए the car is Honda one fifty two thousand आया लिखा हुआ लिस्ट में। अगर मुझे डिलीट पे जाना है तो डिलीट पे पी के नंबर डालूंगा वन, तो ये देखिए पहला डिलीट हो गया और फिर से जाएगा डिलीट पे पी के नंबर डालूंगा टू, तो डिलीट हो जाएगा फिर से, ठीक है। फिर से डिलीट पे जाऊंगा पी के नंबर फाइव, तो यहाँ पर देखिए वो भी डिलीट हो गया। अब डिलीट करते हैं थर्ड, ठीक है, वो भी डिलीट हो गया। डिलीट करते हैं टू, डिलीट कर रहा हूँ मैं यहाँ पर से, तो कि टू डिलीट नहीं होगा क्योंकि जो प्राइमरी की पहले एलोकेट हुई थी वही होगी। अब इसकी प्राइमरी क्या है, फोर होगी शायद, तो डिलीट कर देते हैं फोर, डिलीट किया तो यहाँ पर से ये भी डिलीट हो गया और इसकी फाइव होगी तो इसको, या फिर इसकी सिक्स होगी, ठीक है, तो इसको डिलीट करेंगे तो सिक्स भी डिलीट हो जाएगी, ठीक है। अब ऐड करके देखते हैं एक और बार, बजाज 210 मॉडल सबमिट करा मैंने इसको और ये the car is Bajaj 210 इसकी वैल्यू आ गई। और इसकी जो वैल्यू होगी, इसकी जो प्राइमरी की होगी ये वन नहीं होगी, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। अगर मैं वन लिखता हूँ यहाँ पर तो ये मत सोचिएगा इसकी वन है, इसकी सेवन है, ठीक है, तो सेवन पे जाके डिलीट होगा ये। और अगर मैं कोई ऐसी वैल्यू डाल देता हूँ जो प्राइमरी की एग्जिस्ट नहीं करती, जैसे हंड्रेड डाल दी मैंने, सबमिट करा इसको यहाँ पर, तो कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा है, ठीक है। और यहाँ अगर एंड में देखें आप तो यहाँ देखिए P K is not found लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से भी आप डाटा उठा के उसको भी रिटर्न करवा सकते हैं या मैसेज करवा सकते हैं, जो कि हम क्लास बेस्ड व्यू में सीखेंगे कैसे आप यूज़ करते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you watching, good bye, take care. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम तीनों जगह फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक कीजिए फ्रेंड, क्योंकि वहाँ पर हमने डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क्स और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर वीडियो बना रखी है, जिसे देख के आप अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हैं। Thank you watching, good bye, take care.